नमस्कार दोस्तों, आज का क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टी। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे रखा है हमें कार्बन ट्वेल्व का, ठीक है। अब देखो क्या पूछा है, एल एस कपलिंग को कंसीडर करना है तो हमें करेक्ट ऑर्डर पूछा है एनर्जी का। एनर्जी का हमसे क्या पूछा है, करेक्ट ऑर्डर, ठीक है। तो हम निकालते हैं। तो देखो ऐसे यहाँ पे क्या है, कंप्लीटली फील्ड है, यहाँ पे भी कंप्लीटली फील्ड है, पी यहाँ पे क्या है, लेस देन हाफ फील्ड है, ठीक है ना। तो इसी की वजह से मेरे पास क्या होगा, स्पेक्ट्रल टर्म्स आएंगी, कोई डाउट है। तो जो टू पी स्क्वायर है ना, ये एक्चुअली में दो इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स है मेरे पास। क्या है, टू इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स है, पी के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है ना, ठीक है। तो दो इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स मेरे पास है, टू इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। तो आपको मैं एक बात बता दूं, मैंने थ्योरी में भी एक चीज़ें कवर कराई थी, जो हुंड रूल है, हुंड रूल के मदद से ही हम क्या निकालते हैं, स्पेक्ट्रल टर्म्स पता करते हैं किसका एनर्जी ज़्यादा है किसका एनर्जी कम है, ठीक है ना। तो मैं हुंड रूल को आपको ना एक बार रिवाइज करा देता हूँ। हुंड रूल क्या कहता है, पहला देखो, हाईएस्ट जो स्पिन मल्टीप्लिसिटी होगी, है ना, हाईएस्ट स्पिन मल्टीप्लिसिटी जो हम टू एस प्लस वन निकालते हैं ना, वो क्या देगी हमें, lowest energy, lowest energy and vice versa, ठीक है। समझ में आया। एक पॉइंट तो आपको ये ध्यान रखना है, मैं आपको निकाल के भी दिखाऊंगा। दूसरा पॉइंट आपको क्या ध्यान रखना है, जो हाईएस्ट एल होगा, है ना, वो भी क्या होगा, लोवेस्ट एनर्जी का होगा when multiplicity, ठीक है ना। यदि क्या हो जाए, मल्टीप्लिसिटी सेम आ जाए, multiplicity when multiplicity of the state is same, ठीक है ना। मान लो जिसमें दो ऐसा आ जाए जिसमें सेम एस हो, ठीक है ना, तो उस स्थिति की मैं बात कर रहा हूँ अब जैसे, ठीक है। तो अभी मैं इसको अब जब क्वेश्चन को कराऊंगा तो अब आपको समझ में आ जाएगा। बस आपको ध्यान रखना है हाईएस्ट एस और हाईएस्ट एल ध्यान रखो अभी फिलहाल के लिए, याद रखना बहुत आसान है, हाईएस्ट एस और हाईएस्ट एल लेना है। तीसरा क्या आपको पॉइंट ध्यान रखना है, हम लोवेस्ट जे लेंगे, लोवेस्ट जे, ठीक है, कब, जब subshell is less than half filled, less than half filled, ठीक है। और हम हाईएस्ट जे कब लेंगे, जब sub shell is more than half filled, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ये मैं इन चीज़ों को अप्लाई करके आपको बताता हूँ कैसे निकालते हैं। तो मेरे पास देखो क्या है, टू पी स्क्वायर है, दो इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। और इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स के केस में मैंने बताया था, हम जब इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स निकालते हैं तो हम इवन रूल लगाते हैं, ठीक है ना, इवन रूल, ठीक है, जिसमें एल प्लस एस क्या होना चाहिए, इवन होना चाहिए, ठीक है ना। Only those states are considered, है ना, only those states are allowed, सिर्फ वही स्टेट्स अलाउड होंगे। ये बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका मैंने आपको बताया था, बिना ब्रेट स्कीम के, कोई टेबल बनाए, बिना कुछ बनाए, ये मैंने तरीका बताया था। किसी का भी आप दो इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन निकालने हो, धड़ाक से निकाल दो। अब वो कैसे, आप ध्यान से देखो, एल वन मेरे पास कितना होगा, वन, एल टू कितना होगा, वन, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन है, पी पी दोनों के लिए हो गया। तो यहाँ से देखो ये कितना आएगा, मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी, घटा दो जीरो, मैक्सिमम वैल्यू कितनी आएगी दो, इसमें एक जोड़ो ये, फिर एक जोड़ो ये, मैक्सिमम तक पहुंच गया। कोई डाउट है यहाँ तक, समझ में आया। अब देखो एस वन कितना होगा, वन अपॉइंट टू, पहले वाले इलेक्ट्रॉन के लिए भी और दूसरे वाले इलेक्ट्रॉन के लिए भी, समझ में आया। तो मिनिमम वैल्यू कितनी आ गई, जीरो, और मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ गई, वन। तो मेरे पास देखो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम भी आ गया, स्पिन एंगुलर मोमेंटम भी आ गया, ठीक है ना। अब ध्यान से देखने वाली बात क्या है, जब मैं एस का वैल्यू क्या लूँगा, जीरो, ठीक है, और एल का वैल्यू कितना लेना पड़ेगा, zero one two, zero one two, समझ में आया मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे मैं क्या निकालूंगा, जे। अभी देखो इवन रूल के हिसाब से मैंने क्या बताया, एल प्लस एस हम इवन कंसीडर करेंगे, तो एल प्लस एस यहाँ पे कितना आएगा, जीरो, ये हम लेंगे। यहाँ पे जीरो प्लस वन आएगा और ये जीरो प्लस क्या आएगा, टू, ये हमें नहीं लेना, क्योंकि समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूँ। देखो एल प्लस एस हमें क्या लेना है, इवन कंसीडर करना है, समझ में आया। तो यहाँ से मेरे पास देखो क्या, कौन सी स्टेट मिलेगी, जे का वैल्यू तो जीरो हो गया, टू एस प्लस वन होता है ना, एस जीरो होता है वन आ जाएगा, ये मेरे पास वन डी टू आ जाएगा, क्योंकि जे का वैल्यू कितना है टू, एल कितना है दो, तो दो का मतलब कितना होता है डी, और मल्टीप्लिसिटी वन आ गई। समझ में आई बात, ये आ गया। अब दूसरी बात, एस का वैल्यू जी, एस का वैल्यू इस बार में क्या ले रहा है, वन, एल कितना जीरो वन टू। अब यहाँ ध्यान से देखना, अब मैंने क्या बताया इवन रूल में एल प्लस एस इवन होना चाहिए, तो वन प्लस जीरो ये वन आएगा, ये हमें नहीं लेना क्योंकि वन प्लस जीरो तो वन होता है, ओड हो गया। वन प्लस वन कितना होता है, टू, हम लेंगे, ठीक है ना, ये हम कंसीडर करेंगे। वन प्लस टू थ्री ये हम नहीं लेंगे, समझ में आया। तो यहाँ पे हमें one plus one, L plus S कितना आ रहा है, वन प्लस वन कितना आ रहा है, टू आ रहा है, इवन, तो ये लिया जाएगा। अब जे का वैल्यू निकालो, देखो जब एस का वैल्यू वन होता है और एल का वैल्यू वन होता है तो जे कितना आता है, मिनिमम वैल्यू कितना आएगा, जीरो, और मैक्सिमम वैल्यू तो दो आएगा। समझ में आया मैं क्या कह रहा हूँ, ध्यान से सुनना इस बात को, ठीक है। पहले देख लो जोड़ के एल प्लस एस इवन है या नहीं है, तो वो कंसीडर करेंगे, उसके बाद जे निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पी जे का वैल्यू जीरो, ठीक है, वन और टू आएगा, और एस का वैल्यू वन है तो मल्टीप्लिसिटी कितनी हो जाएगी, तीन हो जाएगी। टू एस प्लस वन होता है ना, एस वन दे रखा है, समझ में आ गई बात, ठीक है। अब देखो आपको ध्यान क्या देना है, मेरे पास जो भी वैल्यूज निकल के आए ना मैं उसको यहाँ पे लिख रहा हूँ। एक तो थ्री एस जीरो आया है, ठीक है, थ्री पी जीरो आया है, थ्री पी वन आया है, थ्री पी टू आया है और वन डी टू आया। ये सारी वैल्यूज आई हैं मेरे पास। यही इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स की क्या है, टू इक्विवेलेंट इलेक्ट्रॉन्स यदि मेरे पास हो तो ये इसकी स्पेक्ट्रल टर्म्स है। क्वेश्चन ने पूछा हमसे, उनको एनर्जी के उसमें लिखा हुआ है, ठीक है, कोई डाउट है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो सबसे पहले रूल लगाओ, हाईएस्ट स्पिन मल्टीप्लिसिटी का ही सबसे कम एनर्जी होगा। तो हाईएस्ट स्पिन मल्टीप्लिसिटी इसमें यहाँ पे किसका है, ठीक है, सॉरी ये वन है यहाँ पे, है ना, ठीक है। अब देखो हाईएस्ट मल्टीप्लिसिटी कितना है, इस इन, इसी का हाईएस्ट मल्टीप्लिसिटी है, तो इन्हीं का एनर्जी क्या होगा, सबसे कम हो गया, मिल गया देखो हमें, अब सबसे एनर्जी कम हो गया, ठीक है। अब पी टू है, हाफ फील्ड है ना, तो क्या होगा, लोवेस्ट जे ही सबसे कम एनर्जी वाला होगा। तो सबसे कम एनर्जी वाला क्या होना चाहिए, लोवेस्ट जे, तो जीरो वाला यही है, तो सबसे कम एनर्जी वाला ही, इससे थोड़ा सा ज़्यादा ये, इससे थोड़ा सा ज़्यादा ये, समझ में आया। अब उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या था हमारे पास, यद हा, जो हाईएस्ट एल होगा वो सबसे कम एनर्जी वाला होगा। अब देखो इन दोनों में, अब इन दोनों की बात करो, इन दोनों की बात करो, मल्टीप्लिसिटी सेम है या नहीं है, वन है, इसकी भी वन है, तो मल्टीप्लिसिटी तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी तो सेम हो गई। अब हम देखेंगे दूसरे पॉइंट पर आ जाएंगे, उसका इस्तेमाल करेंगे। एल, हाईएस्ट एल क्या है, अब हाईएस्ट एल कितना है, डी टू है ना, ये समझ में आया या नहीं आया, तो इसका एनर्जी अब कम होगा, ठीक है, कोई डाउट है, ये है। और ठीक है ना, डी अब जो हाईएस्ट वो होगा क्या होगा, एल, एल हाईएस्ट इसी में तो डी का वैल्यू दो है ना यहाँ पे, और यहाँ पे डी का वैल्यू पी का एल का वैल्यू कितना है यहाँ पे वन है, तो इसका कम होगा, वो उसका सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है ना। तो ये है, तो यदि आप अपना क्वेश्चन देखो तो उसमें सिर्फ ये ही चीज़ मेंशन की हुई है, है ना, ठीक है। तो हमारा ये उत्तर हो जाएगा three P zero three P one, तो three P zero three P one, three P zero three P one, तो ये हमारा उत्तर हो गया। समझ में आ गई बात, कोई डाउट है? ठीक है, तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, तब तक के लिए नमस्कार, पढ़ते रहिए।